हैलो बच्चों, कैसे हो? बढ़िया? आप बढ़िया तो मैं भी बढ़िया। तो देखो बच्चों, आज हमें क्या पढ़ाई करनी है। आज है हमारे पास क्लास अलेवेंथ का यूनिट नंबर सात का वीडियो नंबर बाईस। तो बेटे ये सातवीं यूनिट का बाईसवां वीडियो है और इससे पहले इक्कीस वीडियो आपको प्लेलिस्ट में भी मिल जाएंगे, नीचे डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएंगे और कुछ समय बाद आई बटन में भी लिंक आ जाएगा, जहां आप यूनिट नंबर सात को पूरा पढ़ सकते हो, समझ सकते हो और अपने सुंदर से नोट्स बना सकते हो, जो एग्ज़ाम में आपकी बहुत ज़्यादा हेल्प करेंगे। इसी के साथ साथ आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में पीडीएफ नोट्स का लिंक भी मिल जाएगा और आप पीडीएफ नोट्स के लिए टेलीग्राम पर भी सर्च कर सकते हो Kmd Saharanpur. तो देखते हैं आज का हमारा टारगेट क्या है। आज बेटे हमें पढ़ना है ब्रॉन्स्टेड लोरी अवधारणा, या आप इसे कह सकते हो ब्रॉन्स्टेड लोरी कंसेप्ट। देखो ब्रॉन्स्टेड लोरी का क्या अवधारणा है, क्या कॉन्सेप्ट है, इसके बारे में मैंने आपको कल बताया था कि हम पढ़ रहे हैं अम्ल तथा क्षारकों की अवधारणाएं। अम्ल क्षारकों की अवधारणाओं में हमने कल पढ़ी थी, कौन सी अवधारणा पढ़ी थी? आरहेनियस की अवधारणा, आरहेनियस कंसेप्ट। और आज हमें करना है ब्रॉन्स्टेड लोरी अवधारणा या ब्रॉन्स्टेड लोरी कंसेप्ट। मतलब ब्रॉन्स्टेड और लॉरी ने कैसे बताया, क्या बताया कि अम्ल क्या होते हैं और क्षारक क्या होते हैं, इसके बारे में बात करनी है। ठीक है, तो आप एक हेडिंग लगा लो, जल्दी से हेडिंग लगाओ ब्रॉन्स्टेड लोरी अवधारणा, ये हेडिंग लिखो आप। और ब्रॉन्स्टेड लोरी अवधारणा लिखने के बाद एक हेडिंग लगाओ अम्ल, हेडिंग लिखो अम्ल, मतलब ब्रॉन्स्टेड लोरी ने अम्ल के बारे में क्या बताया था। अम्ल को हम इंग्लिश में क्या कहते हैं? एसिड। तो ब्रॉन्स्टेड लोरी ने अम्ल या एसिड के बारे में क्या बताया था, सबसे पहले ये पढ़ेंगे। इन्होंने बताया था कि मान लो आपके पास एक पदार्थ है ए, और ये पदार्थ अपने अंदर से निकालता है प्रोटॉन को, H positive का मतलब प्रोटॉन। तो जो प्रोटॉन को निकालता है वो तो होता है अम्ल, जो प्रोटॉन को त्यागता है या मुक्त करता है वो तो होता है अम्ल। और मान लो आपके पास एक दूसरा पदार्थ है कोई बी, जो इस प्रोटॉन को ग्रहण कर रहा है, मतलब प्रोटॉन इसमें से निकल रहा है और इसमें आ रहा है, तो जो प्रोटॉन को निकालता है वो तो होता है अम्ल, यानी जो प्रोटॉन को त्यागता है या प्रोटॉन को मुक्त करता है, और जो प्रोटॉन को ग्रहण करता है वो होता है क्षारक।
क्या होता है? क्षारक या बेस। तो ब्रॉन्स्टेड लॉरी ने कहा कि एसिड वे पदार्थ होते हैं जो प्रोटॉन को त्यागते हैं और बेस वे पदार्थ होते हैं जो प्रोटॉन को ग्रहण करते हैं। बताओ समझ में आई क्या बात? ठीक है, तो हम यहाँ क्या लिखेंगे, अम्ल में या एसिड में? अम्ल लिखो मेरे साथ साथ, अम्ल वे पदार्थ होते हैं, अम्ल वे पदार्थ होते हैं, अम्ल वे पदार्थ होते हैं कॉमा जो प्रोटॉन, प्रोटॉन का संकेत क्या होता है? H पॉजिटिव आप लिख सकते हो, जो प्रोटॉन को त्यागते हैं। अम्ल वे पदार्थ होते हैं जो प्रोटॉन को क्या करते हैं? त्यागते हैं। ठीक है, जैसे इसका एक एग्जाम्पल देखो जरा, एक एग्जाम्पल देखते हैं। मान लो मैं आपको कहूँ कि आपके पास HCl है, HCl, और आपने इसकी रिएक्शन कराई H2O के साथ, या यूँ कह दो कि HCl को आपने पानी में घोल दिया। तो जब आप HCl को पानी में घोल दोगे तो ये क्या देगा? H पॉजिटिव आयन त्याग देगा, और ये H पॉजिटिव आयन कहाँ चला जाएगा? इसके पास। तो H पॉजिटिव आयन जब इसने त्याग दिया और ये H पॉजिटिव आयन इसके पास चला गया, तो H2O किस में बदल जाएगा? H3O पॉजिटिव में। किस में बदल जाएगा? H3O पॉजिटिव में, क्योंकि H पॉजिटिव जब आया तो ये दो तो H थे ही, एक आ गया और H, H3 हो गया, और पॉजिटिव चार्ज वो H लेके आया अपने साथ। अब यहाँ क्या बचा होगा भाई? H पॉजिटिव और Cl नेगेटिव। क्या बचा होगा यहाँ? Cl नेगेटिव बचा होगा, क्योंकि H पॉजिटिव तो इसने इसे दे दिया, तो यहाँ बचा होगा साथ में Cl नेगेटिव। तो इसका मतलब साफ है कि यहाँ HCl क्या कर रहा है? HCl एक प्रोटॉन को त्याग रहा है या एक प्रोटॉन को रिलीज कर रहा है, इसलिए आप HCl को क्या कह सकते हो? HCl को आप कह सकते हो अम्ल, क्योंकि ब्रॉन्स्टेड लॉरी ने बताया कि अम्ल वे पदार्थ होते हैं जो प्रोटॉन को त्यागते हैं। अच्छा, एक एग्जाम्पल और लो, चलो। अच्छा, इसका मान लो मैं आपको कहूँ कि मेरे पास NH4 पॉजिटिव है, ये निशान मैं हटा देता हूँ चलो ऊपर से, NH4 पॉजिटिव है और इसे भी हमने जल में घोल दिया, तो NH4 पॉजिटिव अपना एक H पॉजिटिव आयन इसे देगा और इसे देने से क्या बन जाएगा, ये H3O पॉजिटिव प्लस, यहाँ बताओ क्या बचेगा, यहाँ बचेगा NH3, क्या बचेगा NH3। मतलब कहने की बात यह है कि यहाँ तो HCl ने H पॉजिटिव आयन दिया, यहाँ NH4 पॉजिटिव ने H पॉजिटिव आयन दिया, तो इसलिए ये दोनों क्या हैं, अम्ल हैं। तो यहाँ लिख सकते हो इसलिए HCl व NH4 पॉजिटिव ये दोनों, ये दोनों ही क्या हैं, अम्ल हैं। क्यों हैं ये अम्ल? क्योंकि ये दोनों क्या दे रहे हैं, H पॉजिटिव आयन दे रहे हैं, यानी प्रोटॉन दे रहे हैं। तो जो किसी रासायनिक अभिक्रिया में प्रोटॉन को डोनेट करता है या H पॉजिटिव को डोनेट करता है उसे कहते हैं अम्ल। और यह ज़रूरी नहीं है कि आप उस पदार्थ का जलीय विलयन बनाओ, मतलब जलीय विलयन बनना कोई ज़रूरी नहीं है। <clears throat> अच्छा, एक हेडिंग लिख लो, नोट, एक बात बताता हूँ चलो आपको, एक हेडिंग लिख लो नोट। नोट में आपको एक बात समझनी है कि कोई भी अम्ल है आपके पास, कोई भी अम्ल, और उसकी आपको प्रबलता देखनी है कि उसकी प्रबलता कैसी है, वो स्ट्रॉन्ग एसिड है या वीक एसिड है। तो किसी भी अम्ल की प्रबलता अनुक्रमानुपाती होती है प्रोटॉन त्यागने की दर के, प्रोटॉन त्यागने की दर, समझ रहे आप? मतलब कोई भी अम्ल जितनी तेजी से प्रोटॉन को त्यागता है वो उतना ही प्रबल अम्ल होता है। किसके अनुसार? ब्रॉन्स्टेड लॉरी के अनुसार। तो ब्रॉन्स्टेड लॉरी ने अम्ल के बारे में बताया कि अम्ल वे पदार्थ होते हैं जो प्रोटॉन को त्यागते हैं। जैसे हमने एग्जाम्पल लिया HCl, HCl ने प्रोटॉन दिया इसे, और यहाँ NH4 पॉजिटिव ने इसे प्रोटॉन दिया, प्रोटॉन कह दो या H पॉजिटिव कह दो। तो HCl और NH4 पॉजिटिव दोनों ने ही प्रोटॉन दिया, इसलिए दोनों ही क्या हैं, अम्ल हैं। और एक बात यह भी ध्यान रखनी है कि किसी भी अम्ल की प्रबलता अनुक्रमानुपाती होती है प्रोटॉन त्यागने की दर के, या प्रोटॉन त्यागने की प्रवृत्ति के, या प्रोटॉन त्यागने की क्षमता के। ठीक है। अम्ल के बाद फिर बताया ब्रॉन्स्टेड लॉरी ने क्षारक के बारे में। क्षारक, हेडिंग लिखो क्षारक। क्षारक को हम कहते हैं बेस।
देखो, अम्ल वे पदार्थ होते हैं जो प्रोटॉन को त्यागते हैं। यहाँ लिखो, क्षारक वे पदार्थ, क्षारक वे पदार्थ होते हैं, वे पदार्थ होते हैं जो प्रोटॉन को, जो प्रोटॉन को क्या करते हैं, ग्रहण करते हैं, जो प्रोटॉन को ग्रहण करते हैं। क्षारक वे पदार्थ होते हैं जो प्रोटॉन को ग्रहण करते हैं। जैसे इसका एक एग्जाम्पल देखो आप, एक एग्जाम्पल देखो। मान लो मैं आपको कहूँ कि मेरे पास एन एच थ्री है, एन एच थ्री, और इस एन एच थ्री का रिएक्शन हमें कराना है एच थ्री ओ पॉजिटिव के साथ। तो एच थ्री ओ पॉजिटिव से ये एक प्रोटॉन को ग्रहण करेगा, और जब ये एक प्रोटॉन को ग्रहण करेगा तो देखो क्या बनेगा भाई। एन एच थ्री था और इसमें एक प्रोटॉन जब आ जाएगा तो एन एच फोर पॉजिटिव बन जाएगा, और इसमें से एच पॉजिटिव यानी प्रोटॉन निकलेगा तो ये क्या बन जाएगा, एच टू ओ बन जाएगा। तो इसका मतलब एन एच थ्री प्रोटॉन को ग्रहण कर रहा है, और एन एच थ्री प्रोटॉन को ग्रहण कर रहा है, इसलिए मैं कहूँगा एन एच थ्री क्या है, क्षारक है। क्या है, क्षारक। ठीक है, इसी तरीके से आप एक एग्जाम्पल और लिख लो कोमा करके। मान लो हमारे पास एक आयन है एन एच टू नेगेटिव, और इसका रिएक्शन भी हम करा रहे हैं एच थ्री ओ पॉजिटिव के साथ। तो यहाँ क्या होगा, यहाँ भी यहाँ से यहाँ एक प्रोटॉन चला जाएगा, यानी एन एच टू नेगेटिव एक प्रोटॉन को ग्रहण करेगा, और प्रोटॉन को ग्रहण करेगा तो H पॉजिटिव जब इसके अंदर आएगा तो ये एन एच थ्री बनेगा, और आपको पता है इसके ऊपर नेगेटिव चार्ज है और H जो यहाँ आया है वो लेकर आया है पॉजिटिव चार्ज, तो माइनस और प्लस क्या हो जाएंगे, उदासीन हो जाएंगे, कैंसिल हो जाएंगे। तो यहाँ क्या बचेगा, एच टू ओ। इसका मतलब ये है कि यहाँ एन एच थ्री ने भी प्रोटॉन को ग्रहण किया है, एन एच थ्री ने प्रोटॉन को ग्रहण किया है, और यहाँ एन एच टू नेगेटिव ने भी प्रोटॉन को ग्रहण किया है, इसलिए ये दोनों ही क्या हैं, ये दोनों ही क्षारक हैं। जल्दी से पॉज करके लिखो। अच्छा आप पॉज करके लिखो, लिख लिया बेटे? ठीक है, तो हम यहाँ क्या लिख सकते हैं? हम लिख सकते हैं कि NH3 और NH2 negative, इन दोनों ने प्रोटॉनों को ग्रहण किया है, और जो प्रोटॉन को ग्रहण करता है लॉरी ब्रॉन्स्टेड के अनुसार वो होता है क्षारक। क्या होता है? क्षारक। जो प्रोटॉन को देता है या त्यागता है वो होता है अम्ल, और जो प्रोटॉन को ग्रहण करता है वो होता है क्षारक, लॉरी ब्रॉन्स्टेड अवधारणा के अनुसार। तो यहाँ दोनों रिएक्शन में हमने देखा कि NH3 ने प्रोटॉन को ग्रहण किया है, ठीक है, और दूसरे रिएक्शन में NH2 negative ने प्रोटॉन को ग्रहण किया है, इसलिए ये दोनों ही क्या हैं? क्षारक हैं। ठीक है, इस बात को लिख लो, चलो इस बात को लिख लेते हैं, यहाँ लिख लेते हैं। इसलिए कौन कौन थे ये? NH3 और NH2 negative. NH3 व NH2 negative, ये दोनों ही, ये दोनों ही क्या हैं? क्षारक। ये दोनों ही क्षारक हैं, क्योंकि दोनों ही क्या कर रहे हैं? प्रोटॉन को ग्रहण कर रहे हैं, इसलिए ये दोनों ही क्या होंगे? क्षारक होंगे। ठीक है, अच्छा एक हेडिंग लिखो नोट, एक बात और बता देता हूं आपको, एक हेडिंग लिखो नोट। ठीक है, इसमें आपको लिखना है कि कोई भी क्षारक है ना आपके पास, उस क्षारक की प्रबलता जो होती है, क्षारक की प्रबलता बताओ किसके समानुपाती होगी या किसके अनुक्रमानुपाती होगी, बताओ। क्षारक की प्रबलता अनुक्रमानुपाती होती है प्रोटॉन ग्रहण करने की दर के, प्रोटॉन ग्रहण करने की दर। तो क्षारक की प्रबलता अनुक्रमानुपाती होती है प्रोटॉन ग्रहण करने की दर के। ठीक है, अच्छा एक बात और बताता हूँ, चलो आपको एक हेडिंग लिख लो नोट। इस बात में बच्चे बहुत ज़्यादा कंफ्यूज होते हैं, बहुत ही ज़्यादा।
मतलब हमें पता है कि अम्ल की हमने दो परिभाषाएं पढ़ ली हैं अब तक। अम्ल की भाई एक तो परिभाषा पढ़ी हमने आर्हीनियस की। आर्हीनियस ने अम्ल के बारे में बताया था कि यदि किसी पदार्थ को आप जल में घोल देते हो और जल में घोलने पर वो H पॉजिटिव आयन रिलीज करता है तो वो अम्ल है। लॉरी ब्रॉन्स्टेड ने बताया कि किसी रासायनिक अभिक्रिया में जो पदार्थ प्रोटॉन को छोड़ता है, त्यागता है, निकालता है, डोनेट करता है, रिलीज करता है, उसे कहते हैं अम्ल। और फिर हमने अम्ल के साथ साथ पढ़े क्षारक। अम्ल के साथ क्या पढ़े? क्षारक। क्षारक, क्षारक को इंग्लिश में कहते हैं बेस। क्या कहते हैं? बेस। पर आपको पता है क्षारक क्या है? क्षारक की भी दो परिभाषाएं हमने पढ़ ली। एक परिभाषा तो पढ़ी थी आर्हीनियस वाली। आर्हीनियस ने बताया था कि क्षारक वे पदार्थ होते हैं जो जल में घोलने पर OH नेगेटिव आयन रिलीज करते हैं, ठीक है, OH नेगेटिव आयन मुक्त करते हैं। और लॉरी ब्रॉन्स्टेड ने क्या परिभाषा दी कि किसी रासायनिक अभिक्रिया में जो पदार्थ प्रोटॉन को ग्रहण करते हैं उन्हें कहते हैं क्षारक। पर यहाँ कंफ्यूजन बच्चों को पता किसमें होता है? बच्चों को कंफ्यूजन होता है कि सर एक तो शब्द है क्षारक और एक शब्द है क्षार, क्षार जिसे हम इंग्लिश में कहते हैं एल्कली। क्या कहते हैं? एल्कली। इन दोनों में अंतर नहीं पता चल पाता बच्चों को कि क्या अंतर होता है दोनों में। भाई क्षारक तो हम पढ़ते ही आ रहे, पर बुक्स में कई जगह क्षार लिखा होता है, एल्कली लिखा होता है। तो इसमें घबराने की कोई भी आवश्यकता नहीं है, बहुत सिंपल सी बात है। जितने भी आपके पास क्षारक हैं ना, उनमें से कुछ क्षारक तो ऐसे हैं जो पानी में घुल जाते हैं और कुछ ऐसे हैं जो पानी में नहीं घुलते। तो जो क्षारक पानी में घुल जाते हैं ना, यानी जल में घुलनशील होते हैं, जल में विलय होते हैं, उन क्षारकों को ही हम क्षार कहते हैं। तो यदि कोई आपसे पूछता है ना क्षारक किसे कहते हैं, तो क्षारक की तो दो परिभाषाएं दे दी आपको। एक तो दी आर्हीनियस की परिभाषा और एक दी लॉरी ब्रॉन्स्टेड की परिभाषा, वो तो आप बता दोगे। पर यदि किसी ने पूछ लिया क्षार किसे कहते हैं, तो आप क्या परिभाषा दोगे? क्षार का मतलब होता है वे क्षारक जो पानी में घुल जाते हों, जल में घुलनशील हों, जल में विलय हों। इसका मतलब जितने भी क्षारक हैं सभी क्षारक क्षार नहीं हो सकते हैं, पर सभी क्षार क्षारक होते हैं। ठीक है, समझ में आ रही बात कुछ? <laughs> देखो आपको पता है, इसे मिटा दूं, समझ में तो आ गया होगा आपके, मैं लिखवा दूं चलो नोट में इस बात को, फिर आप गलती नहीं करोगे, समझ के रखोगे। ठीक है, नोट्स में आपके पास आ जाएगा ना, लिख लोगे तो याद हो जाएगा ये। तो यहाँ हमें लिखना है कि यहाँ लिखो चलो, जल में, जल में विलय क्षारक, जो जल में घुलनशील क्षारक होते हैं ना, क्षारक के ब्रैकेट में लिख लो आप बेस। जल में विलेय क्षारक कोमा क्षार यानी एल्कली कहलाते हैं। बताओ इस चीज को याद रखोगे क्या आप? जितने भी क्षारक ऐसे हैं जो जल में घुलनशील हैं, उन सभी क्षारकों को ही हम कहते हैं क्षार या एल्कली। मतलब इन शब्दों में कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए। नॉर्मली आप क्षारक शब्द का ही प्रयोग करोगे और क्षार शब्द का प्रयोग कहाँ करना है, ऐसे क्षारकों के लिए जो पानी में घुल जाते हों। ठीक है, उसके बाद अगली हेडिंग लिखो। चलो एक चीज हमें और पढ़नी, हमें पढ़ना है संयुग्मी अम्ल क्षारक। हेडिंग लिखो संयुग्मी, संयुग्मी अम्ल क्षारक। इंग्लिश में कहते हैं, इंग्लिश में कहते हैं conjugate, conjugate acid base, conjugate acid base, संयुग्मी अम्ल क्षारक, या इसे हम कह सकते हैं कॉन्जुगेट एसिड बेस। इसे भी समझना बहुत ज़रूरी है, ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन आ जाता है इसके ऊपर। ठीक है, पहले इसकी परिभाषा लिख लो फिर समझ में आ जाएगा आपके। लिखो, एक प्रोटॉन, एक प्रोटॉन के अंतर वाले, एक प्रोटॉन के अंतर वाले युग्म को, युग्म माने जोड़ा, युग्म को संयुग्मी, संयुग्मी अम्ल क्षारक युग्म कहते हैं, युग्म कहते हैं।
मतलब कहने की बात यह है कि एक प्रोटॉन का अंतर होना चाहिए। मतलब यहाँ एक थोड़ी सी बात और समझ लो आप कि मान लो आपके पास कोई अम्ल है, मान लो आपके पास कोई अम्ल है और इस अम्ल में से आप निकाल देते हो एक प्रोटॉन को, अम्ल में से माइनस कर दिया आपने एक प्रोटॉन, तो आपको इस अम्ल का संयुग्मी क्षार मिल जाएगा। क्या मिल जाएगा? संयुग्मी क्षार। क्षार कह दो या क्षारक कहो, चलो क्षारक, संयुग्मी क्षारक मिल जाएगा। देखो दोबारा मैं बता रहा भाई, आपके पास कोई अम्ल है जैसे HCl है, HCl में से यदि आपने एक प्रोटॉन निकाल दिया तो आपके पास Cl negative बचेगा H positive निकालने के बाद। तो मैं कहूँगा कि वो जो अम्ल था उसका संयुग्मी क्षारक आपको प्राप्त हुआ है। किसी भी अम्ल में से जब भी आप एक H positive या प्रोटॉन निकाल लोगे तो जो भी स्पीसीज आपको मिलेगी उसे आप कहोगे संयुग्मी क्षारक, तो वो एसिड का कॉन्जुगेट बेस होगा। और यदि मैं कहूँ कि मान लो मेरे पास एक क्षारक है, क्या है? क्षारक, क्षारक है, और उस क्षारक में आप जोड़ देते हो एक प्रोटॉन, प्लस किया है, देखो जोड़ा है प्रोटॉन, तो किसी क्षारक में एक प्रोटॉन जोड़ने पर आपको जो स्पीसीज मिलेगी उसे आप कहोगे संयुग्मी अम्ल, संयुग्मी अम्ल। ठीक है, क्या कहोगे? संयुग्मी अम्ल। मतलब अम्ल में से प्रोटॉन निकाल दिया तो उस अम्ल का संयुग्मी क्षारक बन जाएगा वो, और यदि क्षारक में एक प्रोटॉन जोड़ दिया तो उस क्षारक का संयुग्मी अम्ल आपको प्राप्त हो जाएगा। ठीक है, अच्छा जल्दी से पॉज करके लिखो इसे, फिर मैं इसके एग्जाम्पल बताता हूँ बहुत बढ़िया बढ़िया। जल्दी से पॉज करके लिखो। लिख लिया बेटे? ठीक है। तो संयुग्मी या कॉन्जुगेट का मतलब होता है ऐसे एसिड बेस, ऐसे एसिड बेस का जोड़ा जिनमें केवल एक प्रोटॉन का अंतर हो। ठीक है, ऐसे अम्ल क्षारक का युग्म, युग्म माने जोड़ा, जिनमें एक प्रोटॉन का अंतर हो। जैसे मान लो मैं आपको कहूं कि मेरे पास कोई एसिड है और उस एसिड में से मैंने एक प्रोटॉन निकाल दिया, तो एसिड में से यदि आपने एक प्रोटॉन निकाल दिया तो आपको जो भी मिलेगा ना वो उस एसिड का कॉन्जुगेट बेस होगा। क्या होगा? संयुग्मी क्षारक या कॉन्जुगेट बेस। और यदि आपके पास कोई बेस है यानी क्षारक है और क्षारक में आपने एक प्रोटॉन जोड़ दिया, प्रोटॉन कह दो या एच पॉजिटिव कह दो, एक ही बात है, एक प्रोटॉन आपने जोड़ दिया, तो प्रोटॉन को जोड़ने से जो भी स्पीसीज आपको मिलेगी उस स्पीसीज को आप कहोगे उस बेस का कॉन्जुगेट एसिड, यानी उस क्षारक का संयुग्मी अम्ल। जैसे चलो प्रैक्टिस करा देता हूँ थोड़ी आपको, जिससे कंफ्यूजन दूर हो जाए जो है अभी आपके दिमाग में। देखो यहाँ तो हम लिख रहे चलो अम्ल, यहाँ तो हम लिख रहे अम्ल, और यहाँ लिखेंगे कि इस अम्ल का प्रोटॉन निकालने के बाद, इस अम्ल का प्रोटॉन निकालने के बाद चलो लिख देते हैं माइनस एच पॉजिटिव, यहाँ बनेगा संयुग्मी अम्ल का क्या बनेगा? संयुग्मी क्षारक। क्या बनेगा? संयुग्मी क्षारक। अम्ल का बनेगा संयुग्मी क्षारक। और मान लो आपके पास कोई क्षारक है, क्षारक यानी बेस है आपके पास, और बेस में आप प्रोटॉन को जोड़ देते हो, तो प्रोटॉन को जोड़ने से जो भी स्पीसीज आपको मिलेगी उसे स्पीसीज को आप क्या कहोगे? संयुग्मी, संयुग्मी अम्ल। ठीक है, तो अम्ल का तो होता है संयुग्मी क्षारक और क्षारक का होता है संयुग्मी अम्ल। जैसे मान लो मैं कहूँ मेरे पास एक अम्ल है HCl, क्या है? HCl। तो HCl में से जब H पॉजिटिव आप निकाल दोगे तो क्या बनेगा? Cl नेगेटिव. क्या बनेगा? Cl नेगेटिव. H पॉजिटिव आपने निकाल दिया, Cl नेगेटिव बचा। तो HCl यदि अम्ल है तो HCl का संयुग्मी क्षारक क्या हुआ? Cl नेगेटिव हुआ। या फिर मैं इसे ऐसे भी कह सकता हूँ कि Cl नेगेटिव में यदि आपने एक H पॉजिटिव जोड़ दिया, प्रोटॉन जोड़ दिया, तो आपको मिल जाएगा HCl। तो इसका मतलब Cl नेगेटिव का संयुग्मी अम्ल क्या है? HCl। यदि ये अम्ल है तो ये उसका संयुग्मी क्षारक है, और यदि ये क्षारक है तो ये उसका संयुग्मी अम्ल है। दोनों एक दूसरे के कॉन्जुगेट हैं, यानी संयुग्मी हैं। जैसे मैं आपको कहूँ H2SO4 है मान लो मेरे पास H2SO4, तो H2SO4 में से एक H पॉजिटिव निकाल दो आप, क्या बनेगा बताओ? HSO4 नेगेटिव. तो इस अम्ल का संयुग्मी क्षारक ये है और इस क्षारक का संयुग्मी अम्ल ये है। ठीक है, जैसे मैं कहूँ कि मेरे पास मान लो HSO4 नेगेटिव है, तो इसमें से एक H पॉजिटिव निकाल दो, क्या बनेगा? SO4 डबल नेगेटिव. तो इस अम्ल का संयुग्मी क्षारक ये है और इस क्षारक का संयुग्मी अम्ल ये है। ठीक है, इसी तरीके से मैं कहूँ HNO3 है मान लो मेरे पास HNO3 नाइट्रिक एसिड, इसमें से एक H पॉजिटिव निकाल दो, क्या बनेगा?
NO3 negative. यदि ये अम्ल है तो इस अम्ल का संयुग्मी क्षारक ये है, और यदि ये क्षारक है तो इस क्षारक का संयुग्मी अम्ल ये है। इसी तरीके से यदि मैं कहूँ कि NH4 positive है मेरे पास, अमोनियम आयन, H positive निकाल लो इसमें से, क्या बनेगा? NH3। तो ये भी संयुग्मी अम्ल क्षार युग्म है, ठीक है। जैसे CH3COOH, इसमें से एक H positive निकाल लो, CH3COO negative, ठीक है। अच्छा, यदि मैं कहूँ कि मेरे पास एक अम्ल है H3O positive, तो इसमें से H positive निकाल लोगे तो क्या बनेगा? H2O, ये बनेगा। और यदि मैं H2S लिख दूँ यहाँ, H2S, इसमें से आप निकाल सकते हो एक H positive, क्या बचेगा? HS negative. तो इस तरीके से आपको तुलना करनी है। मतलब आपको क्या करना है, आपको कोई अम्ल दिया जा सकता है, तो अम्ल में से यदि आप प्रोटॉन निकाल दोगे तो आपको मिल जाएगा संयुग्मी क्षारक। और कोई क्षारक भी दिया जा सकता है, क्षारक में यदि आप प्रोटॉन जोड़ दोगे तो मिल जाएगा संयुग्मी अम्ल। इस तरीके से आपको करना है, ठीक है। मतलब एग्जाम में इस तरह का क्वेश्चन आता है कि H3O positive का संयुग्मी क्षारक बताओ, तो इसमें से एक प्रोटॉन निकाल दो, ये बन गया संयुग्मी क्षारक। या SO4 double negative का संयुग्मी अम्ल बताओ, तो जब भी संयुग्मी अम्ल बताना हो तो प्रोटॉन जोड़ दो, एक ही प्रोटॉन जोड़ना है। मैंने आपको परिभाषा में लिखवाया था, एक प्रोटॉन के अंतर वाला युग्म, ये जोड़ा है एक, और इस जोड़े के दोनों स्पीसीज में केवल एक प्रोटॉन का ही अंतर है। मतलब ऐसा नहीं करना कि SO4 double negative है तो इससे H2SO4 बना दो, तो SO4 double negative और H2SO4 में तो दो प्रोटॉन का डिफरेंस है, और दो प्रोटॉन का डिफरेंस है, तो इन दोनों को, इन दोनों को हम संयुग्मी अम्ल क्षारक युग्म नहीं कह सकते हैं, ठीक है, कॉन्जुगेट एसिड बेस पेयर नहीं कह सकते हैं। क्लियर होगी बात? अच्छा चलो एक बात और बताता हूँ, बहुत बढ़िया, इधर लिखते हैं, एक हेडिंग लिख लो नोट, आप तो नीचे ही लिख लेना, मेरे पास यहाँ जगह बची हुई बोर्ड पे तो यहाँ लिख दूँ, ध्यान से समझना बिल्कुल। मान लो आपके पास कोई प्रबल अम्ल है, क्या है प्रबल अम्ल? मान लो आपके पास क्या है कोई प्रबल अम्ल, तो प्रबल अम्ल का संयुग्मी क्षारक जो होगा ना, ध्यान से समझना बिल्कुल, प्रबल अम्ल का संयुग्मी क्षारक जो होगा, प्रबल अम्ल का संयुग्मी क्षारक कैसा होगा? दुर्बल होगा, दुर्बल। प्रबल अम्ल का संयुग्मी क्षारक क्या होता है? दुर्बल। मान लो ये प्रबल अम्ल है और प्रबल अम्ल है तो इसकी आदत है H पॉजिटिव को बहुत तेजी से, बहुत तीव्रता से, बहुत प्रबलता से डोनेट करने की। तो ये H पॉजिटिव को बहुत बढ़िया तरीके से निकाल लेगा और H पॉजिटिव को निकाल लेगा बहुत बढ़िया तरीके से, बहुत आसानी से। जभी तो इसका नाम मैं बोल रहा हूँ कि ये प्रबल अम्ल है। और H पॉजिटिव निकालने के बाद क्या बन गया? Cl नेगेटिव, और Cl नेगेटिव बन गया तो इस अम्ल का संयुग्मी क्षारक बन गया। अब यदि ये प्रबल है तो इसके अंदर H पॉजिटिव को यानी प्रोटॉन को रिलीज करने की टेंडेंसी ज़्यादा है और इससे मिला ये वाला स्पीसीज। तो ये वाला स्पीसीज जो मिला ना, ज़्यादा स्टेबल होगा, ये ज़्यादा स्थायी होगा। और जब ये ज़्यादा स्थायी होगा तो ये प्रोटॉन को ग्रहण करने का इसके अंदर टेंडेंसी कम होगा, और प्रोटॉन को ग्रहण करने का इसका अंदर टेंडेंसी कम होगा, इसके अंदर प्रोटॉन ग्रहण करने की जो सरलता है, सिंपल सिंप्लिसिटी है, वो बहुत कम होगी। और प्रोटॉन को यदि वो आसानी से ग्रहण नहीं कर रहा तो मैं कहूँगा ये जो संयुग्मी क्षारक मिला है वो एक दुर्बल क्षार है। कैसा क्षारक है? दुर्बल क्षारक है, यानी वीक बेस है। तो किसी भी स्ट्रॉन्ग एसिड का कॉन्जुगेट बेस वीक होता है। इसके अपोजिट भी आप चल सकते हो। कैसे? जैसे मैं कहूँ कि हमने अभी सीखा कि प्रबल अम्ल का संयुग्मी क्षारक कैसा होता है? दुर्बल। यदि मैं कह दूं दुर्बल अम्ल है आपके पास, दुर्बल अम्ल है, और मैं कहूं दुर्बल अम्ल का संयुग्मी क्षारक बताओ कैसा होगा, दुर्बल अम्ल का संयुग्मी क्षारक बताओ कैसा होगा, तो आपको बता देना चाहिए दुर्बल अम्ल का संयुग्मी क्षारक होगा प्रबल। दुर्बल अम्ल का संयुग्मी क्षारक कैसा होगा? प्रबल। अच्छा, यदि मैं कहूं कि मेरे पास प्रबल क्षारक है, प्रबल क्षारक, प्रबल क्षारक का संयुग्मी क्या होगा बताइए? प्रबल क्षारक का संयुग्मी अम्ल कैसा होगा बताओ? प्रबल क्षारक का संयुग्मी अम्ल कैसा होगा? भाई प्रबल क्षारक है तो उसमें प्रोटॉन जुड़ने के बाद जो अम्ल मिलेगा वो अम्ल कैसा होगा? दुर्बल। कैसा होगा? दुर्बल। तो प्रबल क्षारक का संयुग्मी अम्ल होता है दुर्बल। इसके अपोजिट भी लिख सकते हैं ना, प्रबल की जगह दुर्बल लिख दूं, दुर्बल क्षारक दुर्बल क्षारक का संयुग्मी अम्ल बताओ कैसा होगा? दुर्बल क्षारक का संयुग्मी अम्ल कैसा होगा बताओ? दुर्बल क्षारक का संयुग्मी अम्ल होगा प्रबल। कैसा होगा? प्रबल। तो इस तरीके से आपको पहचान करनी है, मतलब यदि यह प्रबल अम्ल है तो इसका संयुग्मी क्षारक दुर्बल होगा, और यदि कोई सा, जैसे ये है देखो दुर्बल अम्ल है तो इसका संयुग्मी क्षारक जो होगा वो प्रबल होगा। क्लियर बात? जल्दी से पॉज करके लिखो, फिर अगली बात बताऊंगा आपको। पॉज करके लिखो जल्दी से। लिख लिया बेटे? ठीक है। तो आपको एग्जाम में इस तरह का क्वेश्चन दिया जाएगा कि मान लो आपके पास कोई अम्ल दे दिया आपको, ठीक है, और अम्ल यदि आपके पास है तो अम्ल से आपको पूछा जाएगा कि इसका संयुग्मी क्षारक बताओ क्या होगा, तो बता दोगे। कोई भी अम्ल आपको दिया जाए तो उस अम्ल में से आपको एक प्रोटॉन निकालना है, और एक प्रोटॉन निकालने के बाद जो भी स्पीसीज आपको मिली है उस स्पीसीज को आप कहोगे उस अम्ल का संयुग्मी क्षारक। और यदि आपको दिया गया कोई क्षारक, क्या दिया गया है? क्षारक, और पूछा गया है कि इस क्षारक का संयुग्मी अम्ल बता दो कौन सा होगा, तो क्षारक का संयुग्मी अम्ल बताने का तरीका यह है कि उस क्षारक में एक प्रोटॉन जोड़ दो। यदि आपने क्षारक में एक प्रोटॉन जोड़ दिया तो आप उस क्षारक का संयुग्मी अम्ल बता दोगे। प्रोटॉन को जोड़ने से जो भी स्पीसीज आपको मिलेगी वो उसका संयुग्मी अम्ल होगा उस क्षारक का, ठीक है। अच्छा, एक हेडिंग लिखो आप, हेडिंग लिखो ब्रॉन्स्टीड, ब्रॉन्स्टीड आधा से ही बनेगा भाई, आधा से, ब्रॉन्स्टीड लॉरी, ब्रॉन्स्टेड लोरी अवधारणा, ब्रॉन्स्टेड लोरी अवधारणा के अनुप्रयोग, ये हेडिंग लिखो, ब्रॉन्स्टेड लोरी अवधारणा के अनुप्रयोग। मतलब इसके क्या-क्या फायदे हैं हमें, क्या-क्या लाभ हैं ब्रॉन्स्टेड लोरी अवधारणा के अनुप्रयोग।
अनुप्रयोग में सबसे पहले आपको एक बात ध्यान रखनी है कि मान लो आपके पास कोई ऐसा पदार्थ है जो जल में घुलनशील नहीं है। भाई जब हमने सबसे पहले आरहेनियस का कंसेप्ट पढ़ा था तो आरहेनियस ने तो यूं कहा था कि हर एक पदार्थ को पानी में घोलना पड़ेगा और पानी में घोल के ही पता चलेगा कि वो एसिड है या बेस है। भाई पानी में घोलने पर जो H पॉजिटिव रिलीज करेगा वो एसिड है और जो OH नेगेटिव रिलीज करेगा वो बेस है। इसका मतलब जो पदार्थ पानी में घुलते हैं उनका नेचर तो हमें पता चल जाएगा और जो पदार्थ पानी में नहीं घुलते उनका नेचर हमें पता ही नहीं चलने का। पर यदि हम ब्रॉन्स्टेड लॉरी कंसेप्ट की बात करें तो इसके द्वारा जल में अघुलनशील पदार्थों के अम्लीय या क्षारीय लक्षणों का भी पता चल जाता है। ठीक है, जो जल में अघुलनशील हैं उनका भी। तो यहाँ नंबर एक करके लिखो, इसके द्वारा, यानी इस कंसेप्ट के द्वारा, इसके द्वारा जल में, जल में अघुलनशील, जल में अघुलनशील, इसके द्वारा जल में अघुलनशील पदार्थों के, पदार्थों के अम्लीय व क्षारीय लक्षणों का, लक्षणों का पता चल जाता है। यानी उसकी व्याख्या कर सकते हो आप अम्लीय और क्षारीय लक्षणों की, ऐसे पदार्थ के भी जो जल में अघुलनशील हैं। जैसे मैं आपको एक एग्जाम्पल बताता हूँ। मान लो हमारे पास फिनॉल है, एग्जाम्पल में लिखो आप फिनॉल, ये है phenol C six H five O H, ये फिनॉल है। और इस फिनॉल का रिएक्शन यदि आप किसी भी बेस से कराते हो जिसमें ओ एच नेगेटिव हो तो क्या होगा, यहाँ से एक प्रोटॉन निकलेगा और इधर चला जाएगा। तो प्रोटॉन निकलने से जब इधर जाएगा तो यहाँ क्या बनेगा बताओ, C six H five O negative plus यहाँ क्या बनेगा एच टू ओ। इसका मतलब ये है कि इस फिनॉल ने प्रोटॉन दिया है, और यदि फिनॉल ने प्रोटॉन दिया है तो मैं लिख सकता हूँ कि फिनॉल क्या है, अम्ल है, एसिड है।
क्योंकि इसने प्रोटॉन दिया है इसलिए एसिड है। मतलब यहाँ जल में घोलने की तो कोई भी आवश्यकता नहीं पड़ी ना हमें, पानी में घोलने की तो कोई भी ज़रूरत नहीं पड़ी हमें, ठीक है। इसी तरीके से चलो एक एग्जाम्पल और ले लो आप, एक एग्जाम्पल और लेते हैं। हमारे पास पिरीडीन है, C six H five N pyridine, और यदि पिरीडीन का रिएक्शन आप किसी एसिड के साथ कराते हो जिसमें H पॉजिटिव है, तो पिरीडीन इस H पॉजिटिव यानी प्रोटॉन को ग्रहण कर लेता है, और ग्रहण करके क्या बनता है देखो, यह बनता है C six H five N H positive. तो इसने प्रोटॉन को ग्रहण किया है पिरीडीन ने, या पायरिडीन कह दो, और यदि इसने प्रोटॉन को ग्रहण किया है तो मैं इसे कहूँगा कि ये क्या है, क्षारक। तो इन दोनों एग्जाम्पल में हमें पानी की तो कहीं भी ज़रूरत नहीं पड़ी, यानी आप जल में अघुलनशील पदार्थों की प्रकृति को चेक कर सकते हो कि वो एसिड होगा या बेस होगा, ब्रॉन्स्टेड लॉरी कंसेप्ट के अकॉर्डिंग, ठीक है। नंबर दो, दूसरा फायदा क्या है इसका, दूसरा अनुप्रयोग क्या है। पहला तो बता दिया कि यदि कोई पदार्थ पानी में घुलनशील नहीं है उसका नेचर भी आप चेक कर लोगे इस कंसेप्ट के अकॉर्डिंग कि वो पदार्थ एसिड है या बेस है। दूसरी पदार्थ, दूसरी बात करेंगे, चलो दूसरा अनुप्रयोग इसके आधार पर, यानी इस कंसेप्ट के आधार पर, लॉरी ब्रॉन्स्टेड कंसेप्ट के इसके आधार पर लिखो मेरे साथ साथ, आयनों के, आयनों के अम्लीय तथा क्षारकीय, आयनों के अम्लीय तथा क्षारकीय लक्षणों को भी, अम्लीय तथा क्षारकीय लक्षणों को भी स्पष्ट, स्पष्ट किया जा सकता है, स्पष्ट किया जा सकता है। तो यदि आपके पास कोई आयन है तो उस आयन को भी आप स्पष्ट कर सकते हो कि वो आयन अम्ल होगा या क्षारक होगा, ठीक है। जल्दी से पॉज करके लिखो, एक बात और बतानी है इसके बारे में।
लिख लिया बेटे? ठीक है। मतलब जो सबसे पहला कंसेप्ट था आर्हीनियस का, उस कंसेप्ट में एक प्रॉब्लम थी। प्रॉब्लम ये थी कि आपको जिस पदार्थ का नेचर चेक करना होता था ना, कि कोई पदार्थ एसिड है या बेस है, अम्ल है या क्षारक है, तो आपको उस पदार्थ को पानी में घोलना पड़ता था। तो जो पदार्थ पानी में घुल जाएगा उसका तो नेचर हम बता देंगे, और जो पदार्थ पानी में घुलता ही नहीं है उसका नेचर कैसे बताएंगे कि वो एसिड है या बेस है। पर ब्रॉन्स्टेड लॉरी कंसेप्ट में किसी भी पदार्थ को पानी में घोलने की कोई ज़रूरत नहीं है। यदि आपका पदार्थ पानी में घुलता है या नहीं घुलता है इस बात से कोई मतलब नहीं है, पर सिर्फ इस बात का पता होना चाहिए कि वो प्रोटॉन को देता है रिएक्शन में, किसी भी रिएक्शन में वो प्रोटॉन को देता है या लेता है। यदि वो प्रोटॉन को डोनेट करता है तो वो एसिड है, और प्रोटॉन को यदि ग्रहण करता है तो बेस है। बस जलीय विलयन की कोई आवश्यकता नहीं है। पर हाँ, एक क्वेश्चन आता है बच्चों के दिमाग में कि सर क्या ब्रॉन्स्टेड लॉरी कंसेप्ट किसी पदार्थ के जलीय विलयन में उस पदार्थ का नेचर बता सकता है कि वो पदार्थ एसिड है या बेस है? तो उत्तर है हाँ। जिस तरह आर्हीनियस कंसेप्ट केवल जलीय विलयन में ही पदार्थ का नेचर बताता था, ब्रॉन्स्टेड लॉरी कंसेप्ट जलीय विलयन में भी पदार्थ का नेचर बता सकता है। और यदि कोई पदार्थ जल में नहीं घुलता, किसी और रिएक्शन में पार्टिसिपेट करता है, तो उसमें भी पदार्थ का नेचर बता सकता है कि वो एसिड होगा या बेस। तो यहाँ हम क्या लिखेंगे, एक और लिख लो अनुप्रयोग, ठीक है। नंबर कौन सा था, तीन, नंबर तीन, एक और लिखो। यह है, यह का मतलब यह अवधारणा, यह कंसेप्ट, यह किसी पदार्थ के, यह किसी पदार्थ के जलीय विलयन में भी, किसी पदार्थ के जलीय विलयन, जलीय विलयन में भी उसकी अम्लीय, उसकी अम्लीय तथा क्षारकीय प्रकृति को स्पष्ट कर सकता है, स्पष्ट कर सकता है। मतलब ऐसा नहीं है कि जलीय विलयन में ये नेचर को नहीं बताएगा कि वो पदार्थ एसिड है या बेस है। जलीय विलयन में भी बताएगा और बिना जलीय विलयन के भी बताएगा। सिर्फ इसका मकसद इतना है भाई, कोई पदार्थ आपने पानी में घोल रखा है या नहीं घोल रखा है, वो पदार्थ जिस भी रिएक्शन में पार्टिसिपेट कर रहा है, इस थ्योरी का, इस कंसेप्ट का काम सिर्फ इतना है कि ये कंसेप्ट चेक करता है कि पदार्थ प्रोटॉन दे रहा है या ले रहा है। यदि पदार्थ प्रोटॉन दे रहा है तो वो एसिड होगा, और यदि पदार्थ प्रोटॉन ले रहा है तो वो क्या होगा, बेस होगा। अब एक हेडिंग लिख लो आप, एक चीज़ और पढ़ेंगे चलो इसके बारे में। ये जो कंसेप्ट है इसकी सीमाएं पढ़ेंगे, लिमिटेशंस, कि इस कंसेप्ट में क्या-क्या कमियां हैं, ठीक है, कौन-कौन सी लिमिटेशंस हैं इसमें। नंबर एक, पहली लिमिटेशन, पहली कमी। पहली कमी तो इसमें यह है कि जो अप्रोटोनिक अम्ल हैं या क्षारक हैं उनकी व्याख्या नहीं कर सकता। लिख लो पहले, चलो फिर समझाऊंगा। अप्रोटोनिक, अप्रोटोनिक अम्लों, अप्रोटोनिक अम्लों तथा क्षारकों की, अप्रोटोनिक अम्लों तथा क्षारकों की व्याख्या करने में, व्याख्या करने में असमर्थ। मतलब ये कंसेप्ट उन एसिड एंड बेस को एक्सप्लेन नहीं कर सकता है जिन्हें प्रोटॉन से कोई लेना देना नहीं है, ठीक है। जैसे मैं एग्जांपल देता हूं आपको, जैसे मान लो मैं कहूं बी एफ थ्री है, इसमें प्रोटॉन का कोई लेना देना नहीं होता, तो इसका नेचर बता ही नहीं सकता है ब्रॉन्स्टेड लॉरी कंसेप्ट। जैसे मैं कहूँ बी एफ थ्री के बाद बी सी एल थ्री है, बी सी एल थ्री, जैसे ए एल सी एल थ्री है, तो इनका प्रोटॉन से कोई लेना देना नहीं है, और यदि इनका प्रोटॉन से कोई लेना देना नहीं है तो इसका मतलब इनकी नेचर तो ब्रॉन्स्टेड लॉरी कंसेप्ट बता ही नहीं सकता है।
और इनकी नेचर आर्हीनियस कंसेप्ट भी नहीं बता सकता है, क्योंकि आर्हीनियस ने भी कहा था कि भाई कोई पदार्थ पानी में घुल के यदि H पॉजिटिव देता है तो वो एसिड है, और यदि कोई पदार्थ OH नेगेटिव देता है तो वो एसिड है। इनके पास ना तो H पॉजिटिव है ना तो OH नेगेटिव है, तो यानी यहाँ आर्हेनियस कंसेप्ट भी फेल हो जाएगा और ब्रॉन्स्टेड लॉरी कंसेप्ट भी फेल हो जाएगा, क्योंकि आर्हीनियस कंसेप्ट सिर्फ इस बात पर डिपेंड करता है कि पानी में घुलने के बाद उसे देखना होता है कि प्रोटॉन H पॉजिटिव दे रहा है या OH नेगेटिव, और लॉरी ब्रॉन्स्टेड कंसेप्ट इस बात पर डिपेंड करता है कि केमिकल रिएक्शन में कौन प्रोटॉन डोनेट कर रहा है और कौन प्रोटॉन को एक्सेप्ट कर रहा है। तो ना तो यहाँ H पॉजिटिव OH नेगेटिव का कोई खेल है और ना ही यहाँ प्रोटॉन का लेने देने का कोई खेल है। तो इसका मतलब एप्रोटोनिक पदार्थ जो हैं अम्ल या क्षारक, उनके नेचर को समझाने में अनसक्सेसफुल है। ठीक है, नंबर दो, दूसरी कमी क्या है? देखो नंबर दो, जो धातु और अधातु होते हैं ना, धातु व अधातु, लिखो मेरे साथ साथ समझ में आ जाएगा। धातु व अधातु के जो ऑक्साइड्स होते हैं की प्रकृति, उनकी प्रकृति कि वो एसिड हैं या बेस हैं, उनकी प्रकृति की व्याख्या, उनकी प्रकृति की व्याख्या करने में, व्याख्या करने में भी असमर्थ है। मतलब ये कंसेप्ट जो आपके धातु और अधातु के ऑक्साइड होते हैं उनकी व्याख्या करने में भी असमर्थ है कि वे उनमें से कौन सा एसिड है और कौन सा बेस है। जैसे मैं कहूँ कैल्शियम ऑक्साइड, जैसे मैं कहूँ सल्फर ट्राई ऑक्साइड, तो इनके बारे में नहीं बता सकता ब्रॉन्स्टेड लॉरी कंसेप्ट कि कैल्शियम ऑक्साइड एक एसिड है या बेस है, सल्फर ट्राईऑक्साइड एक एसिड है या बेस है। तो यहाँ ये कंसेप्ट फेल हो जाता है। ठीक है, नंबर तीन, तीसरी कमी क्या है? तीसरी कमी है अप्रोटोनिक विलायकों, अप्रोटोनिक विलायकों लिख लो, अप्रोटोनिक विलायकों। भाई जल में तो प्रोटॉन होते हैं ना, जल का फार्मूला क्या होता है? H2O, और H2O जब टूटेगा तो H पॉजिटिव तो देगा ही वो, इसका मतलब जल में तो प्रोटॉन होते हैं, तो जल को आप अप्रोटोनिक विलायक नहीं कह सकते हो। ठीक है, पर जैसे जल के अलावा आप SO2 को देखो, यदि मैं कहूँ मेरे पास एक विलायक है सल्फर डाइऑक्साइड, तो इसमें तो प्रोटॉन का कोई लेना देना ही नहीं है। जैसे मैं कहूँ कि मेरे पास एक विलायक है सी ओ सी एल टू, तो इसमें तो कोई प्रोटॉन का लेना देना ही नहीं है। तो ऐसे बहुत सारे विलायक हैं जिनमें प्रोटॉन से कोई मतलब नहीं होता है। तो अप्रोटोनिक विलायकों जैसे S O two, C O C L two, इनमें पदार्थों की प्रकृति की व्याख्या नहीं कर सकता है ये कॉन्सेप्ट। ठीक है, यहाँ लिख लो, आदि में, आदि में पदार्थों की, आदि में पदार्थों की प्रकृति की व्याख्या। प्रकृति का मतलब कि वो एसिड होगा या बेस होगा, वो पदार्थ जो किसी अप्रोटोनिक विलायक में आपने घोल रखा है, कि प्रकृति की व्याख्या करने में, करने में असमर्थ। तो इसमें भी क्या होता है, असमर्थ है। तो ये तीन कमियां आपको याद रखनी है लॉरी ब्रॉन्स्टेड कंसेप्ट की तीन कमियां। भाई अप्रोटोनिक अम्लों और क्षारकों की व्याख्या नहीं हो पाएगी। नंबर दो, धातु और अधातु के ऑक्साइड हैं उनका नेचर नहीं पता चलेगा इस कंसेप्ट से। और अप्रोटोनिक विलायकों में यदि आपने किसी पदार्थ को घोल रखा है तो उस पदार्थ के नेचर को आप एक्सप्लेन नहीं कर सकते हो ब्रॉन्स्टेड लॉरी कंसेप्ट से। ठीक है, जल्दी से पॉज करके हमारे देश के प्यारे प्यारे बच्चे लिखेंगे, जल्दी से पॉज करके लिखो बेटे। लिख लिया सबने? ठीक है। तो बेटे मुझे उम्मीद है आपके समझ में आया होगा लॉरी ब्रॉन्स्टेड कॉन्सेप्ट या bronsted Lowry concept acid base के बारे में। कल हमने पढ़ा था आर्हीनियस कंसेप्ट, वो भी एसिड बेस की परिभाषा देने के लिए था, और ये भी भाई आर्हीनियस ने बताया कि किसी भी पदार्थ को पानी में घोल दो, यदि पानी में घोलने पर वो एच पॉजिटिव रिलीज करता है तो एसिड है, और ओ एच नेगेटिव रिलीज करता है तो बेस है। ब्रॉन्स्टेड लॉरी ने बताया कि यदि किसी पदार्थ, कोई भी पदार्थ केमिकल रिएक्शन में प्रोटॉन देता है तो वो एसिड है, और प्रोटॉन को ग्रहण करता है तो वो बेस है। क्लियर? ये दोनों के बेसिक कंसेप्ट आपको आने चाहिए। बस मेहनत और ईमानदारी से पढ़ाई करते रहो और अपने हैंड रिटन नोट्स बनाते रहो। तो thank you very much for watching this video. Okay, bye.